Hello friends, मैं आप सब लोगों का अपने इस एजुकेशनल चैनल पे हार्दिक अभिनंदन करता हूं। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं 67th bpsc के मेंस syllabus को हम लोग किस प्रकार से समझ सकते हैं। 67th bpsc के लिए मेंस का क्या syllabus होगा, चाहे सामान्य हिंदी की बात कर ले या जीएस पेपर वन की बात की जाए या जीएस पेपर टू की बात की जाए या इंटरव्यू की बात की जाए या खास करके हम लोग बात करते हैं ऐच्छिक विषय की, तो सबके बारे में मैं आप लोगों को डिटेल में समझाने वाला हूँ। तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें, आपको सारा इन्फॉर्मेशन अच्छे से मिलने वाला है। और अगर आप चैनल पर नए व्यूअर हैं तो इस चैनल से जरूर जुड़ जाइए, इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको चैनल पर मिलते रहते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, फ्रेंड्स मैं आप लोगों को इसके पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि bpsc की परीक्षा की अगर बात कर लेते हैं तो bpsc की परीक्षा जो होती है वो मेनली दो चरण में होती है, जैसा कि मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बता रखा है और आप लोग इस चीज़ से वाकिफ़ भी होंगे। तो यहाँ पर हम लोग अगर, अगर बात करते हैं कि यहाँ पर अगर बात की जाए मुख्य परीक्षा की, तो मुख्य परीक्षा में आपके सामने जो है वो पहला पेपर जो होता है वो सामान्य हिंदी का पेपर होता है, दूसरा सामान्य अध्ययन का पेपर होता है, जिसमें आपके सामने दो पेपर लिए जाते हैं। तो इस दो पेपर में आपका जो है एग्जाम लिया जाता है। तो आपके सामने मैंने अभी बताया कि मुख्य परीक्षा जो है आपका, जो मुख्य परीक्षा की बात कर ले तो सबसे पहले सामान्य हिंदी का जो पेपर होता है वो अनिवार्य विषय होता है, जिसमें आपके सामने जो है वो मुख्य रूप से अगर आप 30% अंक लाते हैं इस पेपर में तो आपको जो है वो क्वालिफाई समझा जाएगा। ये क्वालिफाइंग नेचर का होता है, जैसे इसके पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को डिटेल में बताया था। तो यहाँ पर देखिए आपके सामने अगर सामान्य हिंदी की अगर बात कर लेते हैं तो आपके सामने निबंध जो है वो तीस नंबर का आपके आपके सामने पूछा जाएगा। व्याकरण से तीस नंबर के सवाल रहेंगे, वाक्य विन्यास से पच्चीस नंबर के और संक्षेपण से पंद्रह अंकों के सवाल आपके सामने जो है वो देखने को मिलेंगे। ये रहा आपका, आप कह सकते हैं कि हिंदी का संपूर्ण syllabus. ये सिर्फ आपका क्वालिफाइंग नेचर का होता है। एक सौ में से आपको मात्र तीस अंक लाने हैं इस एग्जाम को पास करने के लिए। अगर आप तीस अंक ले आते हैं तो आपका जो है वो फर्दर अगले कापियों का मूल्यांकन किया जाएगा। अगर आप इसी पेपर में तीस अंक लाने से असफल हो जाते हैं तो आपके अन्य सभी कापियों का मूल्यांकन नहीं किया जाएगा, आपको जो है वो अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं तो अगला पेपर है आपके सामने सामान्य अध्ययन का। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि सामान्य अध्ययन में दो पेपर होते हैं, जिसको जीएस पेपर वन और जीएस पेपर टू के नाम से जाना जाता है। तो सामान्य अध्ययन पेपर प्रश्न पत्र वन की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर आपके सामने है भारत का आधुनिक इतिहास और भारतीय संस्कृति, बस एक लाइन यहाँ पर लिखा गया, साथ ही साथ राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व का वर्तमान घटनाचक्र, और तीसरा आपके सामने है सांख्यिकी विश्लेषण, आरेखन और चित्रण। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि आपके सामने syllabus के नाम पर मात्र तीन लाइन यहाँ पर आपके सामने पेपर वन में लिखा गया है। अब इसको समझने के लिए आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से सहायता लेकर के उसको समझना पड़ेगा कि इन सभी विषयों में किस किस तरीके के सवाल पूछे जाते हैं और इस पेपर में किस किस तरीके के सवाल पिछले वर्षों में आ चुके हैं। इससे आपको सही तरीके से एक आइडिया मिल पाएगा। इसलिए मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ कि आप लोग चैनल से जुड़े रहिए। मैं आप लोगों को पिछले वर्षों के question with answer with solution मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ, या आप लोगों को क्वेश्चन भी प्रोवाइड करवाऊंगा जिसके माध्यम से आप अभी से प्रैक्टिस करके इन सभी प्रश्नों को जो है वो तैयार कर सकते हैं। और bpsc की परीक्षा की bpsc की मेंस परीक्षा में क्वेश्चन जो है वो काफ़ी रिपीटेटिव होते हैं, यानी बहुत सारे सवालों को, जैसा कि पिछले वर्षों के क्वेश्चन में अगर मैं आगे वीडियो बनाऊंगा तो उसमें आपको जाहिर भी करूंगा इस बात को कि देखिए ये क्वेश्चन को इस वर्ष भी पूछा गया था, इस वर्ष भी पूछा गया था, पूछा गया था। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये प्रश्न काफ़ी ज़्यादा रिपीटेटिव होते हैं, बहुत ज़्यादा सवाल एक दूसरे से रिपीट करते हैं। अब यहाँ पर देखिए सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो की अगर बात करते हैं तो आपके सामने यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है। सबसे पहला पहला देखिए यहाँ पर भारतीय राज्य व्यवस्था, दूसरा है भारतीय अर्थव्यवस्था और भारत का भूगोल, तीसरा है भारत के विकास में विज्ञान और प्रौद्योगिकी की भूमिका और प्रभाव। देखिए यहाँ पर प्रश्न पत्र एक में देखिए आपके सामने क्या लिखा गया है। प्रश्न पत्र एक में आधुनिक भारत तथा बिहार के विशेष संदर्भ में के, के इतिहास और भारतीय संस्कृति के अंतर्गत लगभग उन्नीसवीं शताब्दी के मध्य भाग से लेकर देश के इतिहास की रूपरेखा के साथ साथ गांधी, रविंद्र और नेहरू से संबंधित प्रश्न भी शामिल होंगे। बिहार के आधुनिक इतिहास के संदर्भ में प्रश्न पत्र इस क्षेत्र में पाश्चात्य शिक्षा, प्रौद्योगिकी शिक्षा समेत के आरंभ और विकास से पूछे जाएंगे। तो ये आपके सामने कुछ इन्फॉर्मेशन है। अब इससे भी अंदाज़ा लगा पाना थोड़ा सा मुश्किल होता है, तो इसमें आपको सहायता करेगा आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन बैंक्स, जिसकी सहायता से आप देख सकते हैं कि पिछले वर्षों में क्या-क्या सवाल पूछे गए हैं और किस-किस सवाल के पूछे जाने की संभावना बनी रहती है। तो वो मैं आप लोगों को अगर क्वेश्चन करवाऊंगा तो वहाँ से आप इसका एक आइडिया लगा सकते हैं। वहीं प्रश्न पत्र दो के लिए भी यहाँ पर इंफॉर्मेशन दिया गया है कि प्रश्न पत्र दो में भारतीय राज व्यवस्था से संबंधित खंड में भारत की तथा बिहार की राजनीतिक व्यवस्था से संबंधित प्रश्न होंगे। भारतीय अर्थव्यवस्था और भारत तथा भूगोल के संबंध में संबंधित खंड से भारत की योजना और भारत के भौतिक, आर्थिक और सामाजिक भूगोल से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। भारत के विकास में विज्ञान और प्रौद्योगिकी के महत्व और प्रभाव से संबंधित तीसरे खंड में ऐसे प्रश्न पूछे जाएंगे जो भारत तथा बिहार के विज्ञान और प्रौद्योगिकी के महत्व के बारे में उम्मीदवार की जानकारी की परीक्षा करें। इन, इन, इनमें प्रायोगिक पक्ष पर भी बल दिया जा सकता है। तो आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस प्रकार से जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड की गई है। अब ये इसको भी समझने के लिए आपको पिछले वर्षों के क्वेश्चन को एनालाइज करना पड़ेगा, तब जाकर के आपको कुछ आइडिया होगा। तो वो मैं आप लोगों के लिए लेकर के ही आने वाला हूँ। उसके बाद अब तीसरा पोर्शन जो आपके सामने आ जाता है वो ऐच्छिक विषय का आ जाता है। अब फ्रेंड्स, जैसे कि पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया कि bpsc के अनुसार आपके पास कुल 37 सब्जेक्ट्स हैं, जिसमें से आप किसी भी एक विषय का चुनाव करके इसकी तैयारी कर सकते हैं, जिसमें आपका इतिहास शामिल है, भूगोल शामिल है, कृषि विज्ञान शामिल है, भौतिक विज्ञान शामिल है, रासायनिक विज्ञान शामिल है। इसके अलावा सैंतीस ऐसे विषय भी इसमें शामिल किए गए हैं जिसमें से आप किसी भी एक विषय का चुनाव करके जो है वो इस परीक्षा में अपीयर हो सकते हैं, जिसको मैंने पिछले वीडियोस में बता दिया, आपको आई बटन से वो वीडियो मिल जाएगा जहां से जाकर के आप उसको देख सकते हैं। साथ ही साथ मैंने जो संबंधित जो सब्जेक्ट है उससे जो है वो उसके जो syllabus को भी डिटेल वे में बताया है। तो मैं यहाँ पर एक सिर्फ संकेत के तौर पर कृषि का जो है वो syllabus आपको बस दिखा देता हूँ, बाकी आप लोग वीडियो को पॉज करके चाहे तो देख सकते हैं। तीसरा जो सेक्शन होता है वो इंटरव्यू का सेक्शन होता है। तो मैं आपको यहीं पर बताते चलूँ कि इंटरव्यू आपका 120 अंकों का होता है, जिसका कोई फिक्स syllabus नहीं होता है। इसको व्यक्तिगत परीक्षण बोलते हैं। व्यक्तिगत परीक्षण में आपको किसी भी प्रकार के सवाल को सवाल को आपसे पूछा जा सकता है, इसका कोई फिक्स syllabus नहीं होता है कि इसके इसमें यहीं से सवाल पूछे जाएंगे, आपसे कुछ भी पूछा जा सकता है, आपसे आपके जीवन से संबंधित या आपके व्यक्तित्व से संबंधित कोई भी प्रकार के सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। फ्रेंड्स, ये था आपके सामने कंप्लीट bpsc mains की परीक्षा का syllabus, जिसके माध्यम से आप अपनी तैयारी को बहुत अच्छे तरीके से आगे ले जा सकते हैं। और ध्यान रखें, bpsc mains परीक्षा को अगर अच्छे से आप देना चाहते हैं तो पिछले वर्षों के क्वेश्चन पर ज़रूर कमेंट करें, क्योंकि मैं कई बार आप लोगों को वीडियो में भी बता चुका हूँ कि कई सारे क्वेश्चन जो होते हैं वो रिपीटेटिव होते हैं, एक ही क्वेश्चन को जो है कई बार रिपीट किया गया। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर अगर बता दूं तो पटना कलम चित्रकारी जो आपका सवाल है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, पिछले कई वर्षों में इसको कई बार रिपीट किया जा चुका है। मैं आपको विथ एविडेंस भी दिखाने वाला हूं अगले वीडियोज़ में, तो उन सभी वीडियोज़ का इंतजार कीजिए और इन सभी वीडियोज़ को देखने के लिए चैनल से आप जुड़े रह सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक व अपने दोस्तों के साथ पहुँचाना ना भूलें और इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ देखने के लिए चैनल से जुड़े रहिए। मिलते हैं अगले वीडियोज़ में, तब तक के लिए धन्यवाद। God bless you all, take care of yourself.